Hello everyone, welcome to Amazing Education Center. तो इस वीडियो में आपको बताऊंगी answer writing skills for descriptive exam. Descriptive exam में आंसर कैसे लिखें ताकि आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा आए और उसका रिप्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छा हो। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करना। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्टली तो हमें बचपन से ही कहा जाता है कि हम नीट एंड क्लीन लिखें ताकि टीचर को अच्छा लगे। सेकेंडली, आप पॉइंट वाइज लिखिए इंस्टेड ऑफ पैराग्राफ, क्योंकि पॉइंट वाइज यदि आप लिखते हैं तो आपका आंसर थोड़ा लंबा लगता है और उसकी क्लियरिटी ज़्यादा होती है। थर्डली, आपको सिंपल डायग्राम, चार्ट्स और मैप जरूर बनाने हैं अपने आंसर में। इससे आपके आंसर का प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छा होता है और टीचर ईजिली समझ पाते हैं। नंबर 4, आपको जो है मेन हेडिंग्स, कीवर्ड्स हाईलाइट जरूर करने हैं ताकि टीचर को आपकी कॉपी चेक करने में आसानी रहे और आपको मार्क्स जल्दी दे दें। नेक्स्ट होगा, हमेशा क्वेश्चन केयरफुली रीड करें, क्योंकि यदि आप क्वेश्चन केयरफुली रीड नहीं करते हैं तो हो सकता है आप आंसर गलत लिख दें, क्योंकि जो क्वेश्चन में पूछा गया है आपको एग्जैक्ट उसका वही आंसर लिखना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि क्वेश्चन में कुछ और पूछा गया है और आपने आंसर में कुछ और लिख दिया है। हमेशा जो आंसर होगा उसको सिस्टमेटिकली रिप्रेजेंट करें। इसका मतलब पहले मेन हेडिंग्स, फिर सब मेन हेडिंग्स, इस तरह से आपको प्रेजेंटेशन करनी है अपनी आंसर्स की। तो यदि आप कोई भी फॉर्मूलाज वगैरह लिखते हैं अपने आंसर में तो उसे एक बॉक्स में बंद जरूर करें और उसकी नोटेशन मेंशन जरूर करें। Thank you for watching this video.